आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अतृप्त का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अतृप्त का अर्थ समझते हैं। अतृप्त का अर्थ होता है असंतुष्ट, या जो संतुष्ट ना हो या जिसका मन न भरा हो, यानी कि जिसको संतुष्टि या तृप्ति ना मिली हो उसे हम अतृप्त कहते हैं। तो अतृप्त का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा तृप्त, और तृप्त का अर्थ होता है संतुष्ट, संतृप्त या जिसकी इच्छा पूरी हो गई हो। तो आइए अब हम अतृप्त और तृप्त को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि उसकी आत्मिक तृष्णा ने उसे हमेशा अतृप्त रखा, या फिर आप कह सकते हैं उसकी आत्मिक शांति ने उसे पूर्ण तृप्ति का अनुभव कराया, या फिर आप कह सकते हैं लंबे समय की मेहनत के बावजूद वह अभी भी अतृप्त था, या फिर आप कह सकते हैं लंबे समय की मेहनत ने उसे पूरी तृप्ति प्रदान की।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।